नमस्कार दोस्तों, आज से हम लोग Specific Relief Act 1963 के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले लेक्चर में हम लोग recovery of possession of specific immovable property और दूसरे लेक्चर में हम लोग recovery of possession of specific movable property के बारे में डिस्कस करेंगे। तो Specific Relief Act जो है वो आपको कॉन्ट्रैक्ट वन का जो सब टॉपिक है Specific Relief Act उसमें काम आएगा। इसके ऊपर कई बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये जो सवाल होंगे वो आपको डिस्क्रिप्टिव टाइप के क्वेश्चंस में भी हेल्प करेंगे और ऑब्जेक्टिव टाइप्स के क्वेश्चन में भी हेल्प करेंगे और आने वाले सालों में प्रैक्टिकल ट्रेनिंग में भी ये एक्ट आपको बहुत ज़्यादा काम आएगा। अगर मैं आपको इसका सबसे आसान एग्जाम्पल देना चाहूँ तो वो कुछ इस प्रकार से होगा। मैं आपको दो एग्जाम्पल देता हूँ, किराएदार और घर मालिक का रिलेशन। फर्ज कीजिए पहले एग्जाम्पल में, पहला एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं। फर्ज कीजिए एक किराएदार है जो अपना घर खाली करने से इनकार कर देता है। लीव एंड लाइसेंस का पीरियड खत्म हो चुका है, लेकिन किराएदार अपने घर मालिक के ऊपर दादागिरी कर रहा है। ये पहला एग्जाम्पल है। और दूसरा एग्जाम्पल क्या है, घर मालिक किराएदार के ऊपर जबरदस्ती कर रहा है, लीव एंड लाइसेंस पीरियड अभी भी इंटैक्ट है, कानूनन तरीके से किराएदार कुछ और महीना जब तक लीव एंड लाइसेंस का पीरियड खत्म नहीं होता, कानूनन तरीके से उसे पूरा हक है उस प्रॉपर्टी को एंजॉय करने का, लेकिन घर मालिक किराएदार के ऊपर जोर जबरदस्ती कर रहा है। दोनों ही चीजों के ऊपर इंडिविजुअल सिविल राइट्स का वायलेशन हुआ है। किराएदार ने घर मालिक का हक पहले एग्जाम्पल में खारिज किया है और दूसरे एग्जाम्पल में घर मालिक किराएदार के ऊपर दादागिरी कर रहा है। हमने देखा है कि ऐसे चीजों में सबसे अप्रोप्रिएट रेमेडी होती है कोर्ट जाना, लीगल नोटिसेस भेजना, पुलिस के पास जाना। लेकिन कई बार हम लोग ने देखा है समाज में लोग गुंडे भेज देते हैं या फिर घर मालिक को धमकाने के लिए गुंडे भेज देते हैं। दोनों ही चीजें गलत है। दोनों ही चीजों में लोग कानून को अपने हाथ में लेते हैं और कानून की व्यवस्था को ठेस पहुंचती है। तो हमारा जो इंडियन कानून सिस्टम है वो ऐसी चीजों को साफ तरीके से खारिज करता है। वो कहता है कि अगर इंडिविजुअल सिविल राइट्स का वायलेशन होता है तो तुम लोग Specific Relief Act का इस्तेमाल करो। इसके अंदर हम लोगों ने अप्रोप्रिएट रेमेडीज दी है। कानून को किसी भी तरह के, किसी भी तरीके से हाथ में मत लो। अभी हम लोग देखते हैं Specific Relief Act क्या है, इसका इंट्रोडक्शन में हमें क्या लिखना है। This act may be called as Specific Relief Act 1963. It extends to the whole of India except the state of Jammu and Kashmir. आप लोग चाहिए तो लिख सकते हो कि after the abrogation of 370, Article 370, this act is also applicable in Jammu and Kashmir. अगर आपको इंट्रोडक्शन बढ़ाना है तो, otherwise it is totally sufficient. Specific Relief Act 1963 is enacted for protection and enforcement of individual civil rights. जो दो एग्जाम्पल मैंने आपको दी थी, घर मालिक किराएदार को जबरन निकाल रहा है या फिर ढीठ किराएदार अपना घर खाली नहीं कर रहा, इन दोनों ही चीजों में घर मालिक और किराएदार इन दोनों के इंडिविजुअल सिविल राइट्स का वायलेशन हुआ है in their respective examples.
तो Specific Relief Act is enacted for the protection and enforcement of individual civil rights. Specific Relief Act grants remedies whenever the individual civil rights are violated. तो सबसे पहले एग्जाम्पल में और दूसरे एग्जाम्पल में हम लोग बात कर रहे थे किराएदार और घर मालिक की, यानी एक फ्लैट से रिलेटेड। फ्लैट एक immovable property है, तो immovable property से रिलेटेड जितने भी रेमेडीज है वो आपको सेक्शन नंबर 5 और सेक्शन नंबर 6 में मिलेंगी। और मूवेबल प्रॉपर्टी जिसको हम लोग बोलते हैं vehicles, gold coins, currencies etcetera, इन सारी मूवेबल प्रॉपर्टीज से रिलेटेड जो भी रेमेडीज है वो आपको सेक्शन नंबर 7 और सेक्शन नंबर 8 में मिलेंगी। अभी हम लोग ने बेसिक इंट्रोडक्शन देख लिया। आप लोगों को पहले जो चार पॉइंट्स है यानी 1 2 3 4, ये चार पॉइंट्स आपको हर इंट्रोडक्शन में सेम रहेंगे। और recovery of possession of movable property हमने सिचुएशन के हिसाब से डाला है। जैसा जैसा क्वेश्चन होगा, जैसा जैसा सेक्शन होगा, उसमें वो पॉइंट आप एडिशनली ऐड करते जाओ। पहले चार पॉइंट हर क्वेश्चन के लिए सेम रहेंगे। अभी हम लोग देखते हैं recovery of possession of immovable property, क्योंकि एग्जाम्पल एक फ्लैट का था जो कि एक immovable property है। अगर आपको एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आएगा तो सबसे पहले आपको Specific Relief Act का इंट्रोडक्शन लिखना है। इसके बाद में अगर recovery of possession of immovable property होगा तो immovable property का डेफिनेशन दो, immovable property के ऊपर राइट, टाइटल और इंटरेस्ट किस प्रकार से आता है वो एग्जाम्पल दो, और अगर आपका इलीगल डिस्पोजिशन हुआ है तो आपको किस प्रकार से रेमेडी मिलेंगी, ये आपका आंसर होना चाहिए। This should be the potential approach for an ideal answer. So हम लोग देखते हैं immovable property predominantly includes land, houses, flats and bungalows. Actually अगर इसका आईपीसी के अंदर डेफिनेशन देखेंगे या फिर किसी भी कायदे के अंदर देखेंगे तो उसका डेफिनेशन है land and anything which is attached beneath the earth, यानी अर्थ के अंदर या फिर अर्थ के ऊपर जितनी भी अटैच्ड चीजें हैं इनको हम लोग immovable properties बोलते हैं। लेकिन हम लोग बेसिक इंट्रोडक्शन लिख रहे हैं इसलिए हम लोग कहेंगे land, houses, flats and bungalows, क्योंकि ये इंडिविजुअल सिविल राइट्स से रिलेटेड है। हम लोग क्रूड डेफिनेशन लिख सकते हैं, otherwise you are totally free to adopt any of the appropriate legal definition of immovable property. A person can have a legal possession of the property by title if he is the owner of the property or by possession if he is allowed to possess the property by the owner. यानी पहले एग्जाम्पल में जो मैंने आपको कहा था कि किराएदार घर खाली नहीं कर रहा है, मालिक उस चीज का जो ओनर है वो बाय टाइटल है, मालिक उस जगह का ओनर है। So he holds the property, he holds the legal possession of the property by title. और दूसरे एग्जाम्पल में मैं, मैंने कहा कि लीव एंड लाइसेंस का पीरियड अब इस इंटैक्ट है और घर मालिक जबरदस्ती कर रहा है for the, uh, to the tenant की to leave the house immediately.
तो इस जगह पर, इस एग्जाम्पल में जो टेनेंट है वो उस जगह का ओनर तो नहीं है, लेकिन he holds the right to possession of that property by leave and licence agreement, क्योंकि उसको कानूनन वो जगह लाइसेंस पे मिली है to, to take the advantage of that premises up to the lapse of that leave and licence agreement. जब तक वो लीव एंड लाइसेंस एग्रीमेंट खत्म नहीं हो जाता, बेशक उस जगह का ओनर वो मालिक है, लेकिन उस जगह का एडवांटेज लेने का, उस जगह का फायदा उठाने का पूरा अधिकार लीव एंड लाइसेंस एग्रीमेंट उस टेनेंट को देता है। Now if a person is dispossessed of his lawful immovable property, then it is a civil legal offence. इस चीज के ऊपर ध्यान दो, it is a civil legal offence. If a person is dispossessed from his specific immovable property, he can claim the remedies as per section 5 and section 6 of the Specific Relief Act 1963. यहाँ पर हम लोगों ने दोनों इंट्रोडक्शन कंप्लीट कर दिए। हम लोगों ने बता दिया कि स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट क्या है, रेमेडीज कौन से एक्ट से मिलती है और immovable property का डेफिनेशन क्या है। अभी हम लोग एक्चुअल रेमेडीज की तरफ जाते हैं, सेक्शन 5 और सेक्शन 6। ये जो डेफिनेशंस है वो मैंने बेयर एक्ट से ली है, आपको एज it is लिखनी है और एक्सप्लेनेशन बाद में मैंने दिया है। A person is entitled to the possession of specific immovable property. He may recover it in the manner as provided in the Civil Procedure Code 1908. Section 6 of the Specific Relief Act 1963 says that if a person is forcibly dispossessed of his specific immovable property, he can recover the possession of the property under Specific Relief Act 1963 if all the six conditions are satisfied. सबसे पहला कंडीशन है he should have been in the possession of immovable property. If we want to get the possession of that immovable property, six conditions are needed to be satisfied. सबसे पहला कंडीशन है he should have been in the possession of specific immovable property, यानी उस किराएदार को या फिर जिस जगह से हम लोग डिस्पोजेस हुए हैं उस जगह से डिस्पोजेस होने से पहले हमें उस जगह का पोजेशन लीगली मिला होना चाहिए। दूसरा है he should have been dispossessed of the property. अगर हमें उस जगह का लीगल पोजेशन मिला है, इसके बाद में दूसरा कंडीशन है हम उस जगह से इलीगली डिस्पोजेस होने चाहिए। The dispossession should be without the consent of the person, ये तो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। चौथा है the dispossession should not be as per the due process of law. अगर हमारा डिस्पोजेशन कानूनन तरीके से होता है, जैसा मैंने एग्जांपल दिया था लीव एंड लाइसेंस तरीके से, यानी जो टेनेंट है वो हमें, आ, हमें रेंट पे करेगा और उसके बदले में हम लोग उस प्रॉपर्टी को कुछ टाइम के लिए छोड़ रहे हैं। बेशक हम लोग उस प्रॉपर्टी से डिस्पोजेस हुए हैं, लेकिन हमारा राइट टाइटल और इंटरेस्ट अभी भी इंटैक्ट है। So we have been dispossessed by due process of law. ऐसे डिस्पोजेशन वैलिड है।
The dispossession should not be done by the government. हमारा गवर्नमेंट के खिलाफ कोई केस नहीं बन सकता अगर गवर्नमेंट ने हमें लीगली डिस्पोजेस्ड किया है तो। पांचवा कंडीशन है the dispossession should not be done by the government, this is self explanatory. And छठा कंडीशन है he must file the suit within the six months from the date of dispossession. अगर हमने छह महीने के बाद में सूट फाइल कर दिया तो ऐसा माना जाता है कि हमने हमारा सूट फाइल करने का राइट फोरफिट कर दिया या फिर गिव अप कर दिया। तो लिमिटेशन एक्ट के अंदर डिस्पोजेशन के लिए सूट फाइल करने का जो टाइम है वो छह महीने का है। तो अगर ये छह कंडीशन सेटिस्फाई होते हैं तो ही हम लोग सिविल सूट फाइल कर सकते हैं as per the civil procedure code to recover the possession of the property out of which we have been illegally dispossessed. आशा करता हूं अब तक आपको समझ में आया होगा। अभी हम लोग बात करते हैं सेक्शन फाइव और सेक्शन सिक्स के एक्सप्लेनेशन की। If a rightful holder of the property is dispossessed of his lawful property, then he has a right to follow the guidelines as provided by the Civil Procedure Code 1908. हमारा इंडियन लीगल सिस्टम ये, ये एक्सपेक्ट करता है हम लोगों से कि हम लोग कानून हाथ में नहीं लेंगे, सिविल प्रोसीजर कोड का इस्तेमाल करेंगे अगर हमारा इंडिविजुअल सिविल राइट एनफोर्स नहीं हो पाया। He is expected to follow the lawful remedies under this act rather than using brute force or taking over the law in his own hands. A person dispossessed from his property should file a civil suit and show that he has a better right, title and interest over the property than the defendant. जब हम लोग इंडिविजुअल सिविल राइट्स का हनन होने पर सिविल सूट फाइल करेंगे तो हमें ये प्रूव करना है कि हमारा उस immovable property के ऊपर बेटर राइट, टाइटल और इंटरेस्ट है as compare to that of other party. अगर हमें उस प्रॉपर्टी का पोजेशन चाहिए तो हमें ये प्रूव करना होगा कि उस प्रॉपर्टी के ऊपर हमारा ज्यादा अच्छा हक है as compare to that of other party, क्योंकि अगर उसके पास पोजेशन है तो जाहिर सी बात है उसने भी किसी ना किसी हक का इस्तेमाल किया होगा। तो हमें ये प्रूव करना है कि हमारा हक, हमारा राइट, टाइटल और इंटरेस्ट उससे ज्यादा है। Plaintiff has to prove that he has been illegally dispossessed from his lawful property and that dispossession is not done by the government. हमें यह भी प्रूव करना होगा कि हम लोगों को इलीगली डिस्पोजेस किया है और हमें गवर्नमेंट के द्वारा डिस्पोजेस नहीं किया है। अगर गवर्नमेंट के द्वारा इलीगली डिस्पोजेस किया जाता है तो हमारा राइट, टाइटल, इंटरेस्ट रहेगा, लेकिन अगर गवर्नमेंट हमें लीगली डिस्पोज करता है, डिस्पोजेस करता है, तो we have a no case against the government. इसके बाद में एग्जाम्पल मैंने आपको जो पहले दिया था, a tenant is forcefully dispossessed by the landlord despite the rent period is intact. A tenant is not vacating the premises despite the, uh, period of rent is over. ये जो दो एग्जाम्पल मैंने सबसे पहले डिस्कस किए थे, in both the cases the parties are not expected to take, uh, to take the law in their own hands, rather than they should file a civil suit for the recovery of possession of specific immovable property.
आशा करता हूं आपको स्पेसिफिक immovable property का पोजेशन कैसे लेना है वो समझ में आया होगा। That's it for today's lecture. Thank you so much. Please like, share and subscribe to my channel.